नमस्कार दोस्तों, राजनीति की बातों में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त dharmender kanwari. दोस्तों, आज के वीडियो में हम उस दौर का जिक्र करेंगे जब हरियाणा पर MasterHukum Singh का हुक्म चलने लगा था। दादरी से तीन बार विधायक बने MasterHukum Singh ने जीवन में कभी मुख्यमंत्री बनने की महत्वाकांक्षा नहीं रखी थी, या यूं कहिए कि उन्होंने सपने में भी कभी नहीं सोचा था कि वो हरियाणा के मुख्यमंत्री बनेंगे। हालांकि वो दादरी के तीन बार विधायक बने, लेकिन मुख्यमंत्री की कुर्सी उन्हें तस्तरी में रखकर मिल गई। और इसका सबसे बड़ा कारण ये था कि MasterHukum Singh की दोस्ती चौटाला साहब से थी। चौटाला साहब जब दादरी में जाते थे बस में चढ़कर, तो वो MasterHukum Singh के घर पे ही रुकते थे और MasterHukum Singh की पत्नी उनके लिए रोटियां बनाती थी और वो वहीं चूल्हे के पास बैठकर खाया करते थे। OMParkashChautala की कैबिनेट में MasterHukum Singh अकेले ऐसे व्यक्ति थे जो उम्र में भी चौटाला साहब से बड़े थे और उनको ओम कहकर बुलाने की हिम्मत भी उनमें थी। चौधरी Devilal के भी वो खास विश्वास पात्र थे और उनकी कैबिनेट में वो मंत्री भी थे, लेकिन मुख्यमंत्री की कुर्सी उन्हें मिलेगी या इस बारे में कभी उन्होंने चिंतन किया भी नहीं। और जब चौधरी Devilal ने उनसे पूछा कि आप हरियाणा प्रदेश के मुख्यमंत्री बने, तो उन्होंने एक बार तो हाथ जोड़कर मना भी कर दिया था कि आप और किसी को बना दीजिए, बड़ा टेंशन वाला काम है ये। लेकिन उनके आदेश थे, इसलिए उन्होंने वो जो आदेश है वो स्वीकारा और हरियाणा प्रदेश के मुख्यमंत्री बने। और वो बड़ा उठा पटक वाला दौर था देश में और हरियाणा की राजनीति में। 12 जुलाई 1990 को बनारसी दास गुप्ता जी का इस्तीफा लेकर चौटाला साहब मुख्यमंत्री बनते हैं और 17 जुलाई को ही उनकी विदाई हो जाती है और 17 जुलाई 1990 को MasterHukum Singh हरियाणा प्रदेश के मुख्यमंत्री बनते हैं। MasterHukum Singh के मुख्यमंत्री बनने के साथ ही जो हरियाणा में जो असंतोष था जनता दल में, वो और ज़्यादा भड़कता है और हर कोई हर तरह के ख्वाब लेने लगता है। और ऐसा सियासी उठापटक था कि ये भी लग रहा था कि MasterHukum Singh शायद विश्वास मत साबित ना कर पाएँ। VPSingh से चौधरी Devilal का बिगाड़ इस कदर हो चुका था कि दोनों एक दूसरे की शक्ल तक देखने के लिए तैयार नहीं थे। और इसी चक्कर में 1 अगस्त 1990 को VPSingh ने उप प्रधानमंत्री चौधरी Devilal को बर्खास्त करवा दिया। बर्खास्त करवाने के साथ ही न केवल VPSingh की कुर्सी पर खतरा मंडराने लगा, वहीं देश में एक बड़ा सियासी तूफान इस वजह से खड़ा हुआ।
अपनी बर्खास्तगी पर गुस्साए चौधरी Devilal ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस दिल्ली में बुला ली और पत्रकारों को संबोधित करते हुए उन्होंने पानी पी पी कर VPSingh को कोसा और कहा कि जिस देश की जनता ने तो मुझे प्रधानमंत्री चुना था, लेकिन मैंने VPSingh को चुना और ये मेरी बहुत बड़ी गलती साबित हुई। VPSingh कौन होता है मुझे बर्खास्त करने वाला? 9 अगस्त को बोट क्लब पर मैं रैली कर रहा हूं और ये रैली साबित करेगी कि देश में प्रधानमंत्री बनने के लायक व्यक्ति कौन है। VPSingh इससे घबरा गए। इंटेलिजेंस की रिपोर्ट आने लगी और यहाँ पर बोट क्लब की रैली का जिक्र करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जब जब भी चौधरी Devilal पर सियासी संकट आया, जब जब भी चौधरी Devilal को लगा कि उनको अपनी राजनीतिक ताकत हासिल करनी है, उन्होंने बोट क्लब पर रैली को ही चुना था। बोट क्लब उनके लिए बड़ा लक्की साबित होता था हर बार। तो जो बोट क्लब की रैली थी 9 अगस्त की, उसकी तैयारियां हरियाणा में ज़ोरों शोरों से शुरू हो गई। इसके साथ ही उनके दूसरे जगहों पर जो दूसरे राज्यों से, पंजाब से और तालमेल करके एक बहुत बड़ी रैली का आयोजन बोट क्लब पर होने वाला था और इंटेलिजेंस ने इसकी रिपोर्ट VPSingh को देना शुरू कर दिया। इसके साथ ही ये संकेत मिलने शुरू हो गए कि चौधरी Devilal अब VPSingh को छोड़ेंगे नहीं, कम से कम उनको प्रधानमंत्री तो वो रहने नहीं देंगे। VPSingh ने एक ऐसा फैसला इस दौर में लिया जिसने देश के जो पिछड़ा वर्ग है उनको 27% आरक्षण का अधिकार तो दिलाया, लेकिन इसके साथ ही देश हिंसा, उपद्रव और आगजनी में तब्दील हो गया। 7 अगस्त को VPSingh ने ठंडे बस्ते में पड़ी मंडल आयोग की रिपोर्ट मंगवाकर उसको सार्वजनिक कर दिया और लागू करने का ऐलान कर दिया। इसके साथ ही देश में 27% पिछड़ों को आरक्षण का अधिकार मिला, लेकिन देश में एक बड़ा तूफान खड़ा हो गया क्योंकि उच्च जो वर्ग के लोग हैं, उच्च वर्ग के युवा हैं, उनको लगा कि इससे उनकी नौकरियां और सब कुछ खत्म हो जाएगा, तो उन्होंने VPSingh के इस फैसले का विरोध करना शुरू कर दिया। धरने प्रदर्शन शुरू हो गए। इसी बीच में 9 अगस्त की बोट क्लब की जो रैली है उसने पिछले सारे रिकॉर्डों को ध्वस्त कर दिया। इसके साथ ही देश का जो उच्च वर्ग था, जो मंडल कमीशन की रिपोर्ट लागू होने से खफा था, उन्होंने चौधरी Devilal के नेतृत्व में अपनी एक तरीके से यह आस्था भी व्यक्त कर दी और जो धरने प्रदर्शन है वो जल्दी ही आगजनी में तब्दील हो गए। कई युवाओं ने तो आग लगाकर भी खुद को ख़त्म कर लिया था। बड़ी मुश्किल से वो सियासी तूफान टला, लेकिन VPSingh की कुर्सी इस चक्कर में चली गई। VPSingh को के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया गया और VPSingh उस अविश्वास प्रस्ताव में उनकी सरकार चली गई। और इसके साथ ही हरियाणा में 2 सितंबर 1990 को विधानसभा अधिवेशन के दौरान जो MasterHukum Singh की सरकार है उस उन्होंने विश्वास मत भी हासिल कर लिया।
इसके साथ ही मैं आपको ये भी जानकारी देना चाहूँगा कि उस समय हरियाणा के जो गवर्नर थे वो धनिक लाल मंडल जी थे। धनिक लाल मंडल और MasterHukum Singh बहुत जिगरी दोस्तों में से एक थे और पुराने दौर के दोस्त थे। उन्होंने एक दिन MasterHukum Singh को कहा कि अगर इस उठापटक में आपको इस्तीफ़ा देने के लिए कहा जाए तो आप मना कर देना, क्योंकि साल छः महीने तो मैं आपकी सरकार किसी तरीके से चला दूंगा, गिरने नहीं दूंगा। तो MasterHukum Singh ने उनको कहा कि आप मेरे दोस्त हैं और हरियाणा के गवर्नर हैं, लेकिन ये जो कुर्सी है इसके बारे में ना तो मैंने कभी सोचा था और ना मैंने इसकी मांग की थी। ये ताऊ Devilal का मुझ पर विश्वास है, इस्तीफ़ा मेरी जेब में है, वो जब कहेंगे मैं दे दूंगा और आप उसको स्वीकार कर लेना। तो इस तरीके से MasterHukum Singh चौधरी Devilal के प्रति हमेशा लॉयल्टी उनकी बनी रही और इस लॉयल्टी में ही जब चौधरी Devilal ने उनको मुख्यमंत्री बनाया तो ये विश्वास भी था कि जब उनसे इस्तीफे के लिए कहा जाएगा वो चुपचाप दे देंगे और OMParkashChautala को मुख्यमंत्री बना दिया जाएगा। हुआ भी ऐसे ही, OMParkashChautala जी को मुख्यमंत्री बनाया गया और फिर वो सरकार ही चली गई, जिसका जिक्र हम आगे के वीडियो में करेंगे। इससे अगला जो वीडियो है दोस्तों उसमें हम जिक्र करेंगे जब चौधरी Devilal ने भरी संसद में ये कहा था कि जब मेरा चीरहरण हुआ तो चौधरी चरण सिंह का बेटा अजीत सिंह खुश था। इसके साथ ही उन्होंने VPSingh पर हमला बोलते हुए कहा था कि जिस आदमी को मैंने तलवार वाला ठाकुर समझा था वो तो उस्तरे वाला ठाकुर निकला। इन दो प्रमुख जो उस समय की राजनीतिक एक सनसनी जो दो बातें थी, इसका जिक्र हम अगले वीडियो में करेंगे। MasterHukum Singh के राजनीतिक जीवन पर मैंने तीन वीडियो ऑलरेडी पहले बना रखे हैं और डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक भी आपको मिल जाएगा। राजनीति की बातें जो प्लेलिस्ट है उसमें जाकर भी आप वो तीनों वीडियो देख सकते हैं। बहुत ही सादे व्यक्ति थे, इतने सादे व्यक्ति थे कि जब वो हरियाणा प्रदेश के मुख्यमंत्री थे तब भी उनकी पत्नी दादरी में अपना जो घर के काम किया करती थी और अपने परिवार को वो कभी चंडीगढ़ तक नहीं लेकर गए। और उस समय एक फ़ोटो छपा था, बड़ी सुर्खियों में रहा था कि हरियाणा के जो सीएम हैं उनकी पत्नी जो गोबर है वो पाथ रही थी और इंडियन एक्सप्रेस ने वो फ़ोटो छापा था कि हरियाणा के सीएम की पत्नी गोबर पाथती है। तो वो जो तीनों राजनीतिक वीडियो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं दोस्तों। उन्नीस सौ छियासठ से हमने ये राजनीतिक वीडियो की जो श्रृंखला शुरू की थी, ये अब उन्नीस सौ नब्बे के दौर में है। कोशिश रहेगी कि दो हज़ार उन्नीस तक की सारी राजनीतिक घटनाओं को कवर करें और जो पीछे के वीडियो हैं आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं और प्लेलिस्ट में आपको ये सारे वीडियो मिल जाएंगे। इसके साथ पुराने राजनेताओं के वीडियो भी आपको मिलेंगे।
और इसके बाद जब ये 2019 तक, 2021 तक हम इसको ख़त्म कर लेंगे तो उसके बाद हरियाणा की राजनीति के कुछ और दिलचस्प और बहुत अनोखे पहलुओं को मैं आपके सामने लेकर आने की अभी योजना बना रहा हूँ। देखता हूँ परमात्मा कितना उसको लागू कर पाते हैं हम। लेकिन आपका जो सहयोग और प्यार मिल रहा है उसके लिए आपका बहुत शुक्रिया। आपकी जानकारी के लिए बताना चाहता हूँ कि जो ये राजनीतिक वीडियो हैं, इनके जो पिछले एक साल में एक करोड़ लोगों ने इसको देखा है, तो ये अपने आप में बहुत बड़ी उपलब्धि है और आप लोगों के बिना ये संभव नहीं था। मैंने जब शुरू किया था तब कुछ सोचा नहीं था कि हम इतना आगे बढ़ जाएंगे या ये जो वीडियो हैं इतने पसंद किए जाएंगे। और इस इन वीडियो को पसंद किए जाने का जहाँ तक मैं समझता हूँ सबसे बड़ा कारण ये रहा है कि ये एक वैक्यूम यूट्यूब पर था, क्योंकि ऐसी कोई श्रृंखला इससे पहले बनी नहीं थी या इसकी जानकारी नहीं थी। आप जैसे दोस्तों ने जो कमेंट में जो आप जानकारियाँ मुझे देते हैं वो बहुत हेल्पफुल इसमें साबित हुई हैं और उनकी वजह से मेरे जो वीडियो हैं वो प्रामाणिक बने हैं और बहुत अच्छी अच्छी जानकारियाँ मैं आप तक ला पाया हूँ। तो इसका श्रेय मुझसे ज़्यादा आपको जाता है कि आपने इसमें बढ़ चढ़ कर अपना योगदान दिया है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप आगे भी अपने जो राजनीतिक अनुभव हैं और जो आपने जो आंखों देखी हैं वो आप इस पर बताते रहेंगे। हमारा किसी पार्टी से कोई लेना देना नहीं है। आपकी तरह हम भी राजनीति के विद्यार्थी हैं और ये जो चीज़ें हरियाणा के राजनीतिक इतिहास में हुई हैं वो आपके सामने प्रस्तुत करने की कोशिश रही है, आगे भी रहेगा। इतना प्यार देने के लिए आप सबका बहुत बहुत आभार है। तीन बजे राजनीति की बातों में हमेशा आपका स्वागत रहेगा और इसको देखना ना भूलिए। अच्छा लगे, आपको लगता है कि कोई राजनीति में दिलचस्पी रखता है और उसको इन वीडियो को देखना चाहिए तो समय समय पर शेयर भी करते रहिएगा। मिलते रहेंगे। नमस्कार, शुक्रिया।